Hello students, आपके सामने एक question है, और यह question IATJ means 2023 में आ चुका है, topic है binomial theorem और इसमें आपको क्या दे रखा है, आपको A plus BX plus CX square की power 10 को submission PIXI के equal दे रखा है आपको P1 और P2 की value दे रखी और इसकी value आपको find out करने के लिए कहा है pause करके एक बार आप question को दुबारा देख सकते हैं, आप इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको यह जो term दे रखी है इसकी आपको general term find out करने पड़ेगी, क्या लिखा है जरा मैं एक बार यहां लिख देता हूँ A plus BX plus CX square की power 10, तो इसकी मैं general term लिख लेता हूँ इसकी general term होगी, 10 factorial over ध्यानकना, P factorial, Q factorial, R factorial अब यह PQR क्या है, जो आपके पास यहां पर 3 terms है, पहला क्या है A, A की power P फिर आपके पास क्या है BX, BX की power Q, फिर आपके पास CX square, CX square की power R तो यह इसकी हो जाएगी general term, लेकिन मान लो अगर यह सिर्फ इतना होता A plus BX की power 10, तो इसकी general term भी इसी तरीके से लिखते हैं, कैसे लिखते हैं, 10 factorial over P factorial, Q factorial, A की power P, और BX की power Q, फर्क इतना होता, कि यहां पर 3 terms हैं, तो यहां पर 3 powers लिखेंगे, जो कि यहां पर A की power, BX की power और CX की power की रूप में दिखाए देगा, यह भी आपको ध्यान रखना हैं, कि यह जितनी भी powers हैं, इनका सम है, वो 10 ही होगा, लेकिन बगल में जो मैंने यह दिखा रखा है समझाने के लिए, इसमें सिर्फ और सिर्फ P और Q की power जो है, वो 10 होगी, अब यह कहां से आया, आपने जो 11 पर पढ़ रखा है, कैसे आप जनले टम निकालते हैं, TR प्लस 1, क्या निकालते हैं, मैं करके दिखाता हूँ, 10CR, A की power 10-R, और क्या लिखते हैं, BX की power, क्या लिखते हैं, हम R लिखते हैं, जिसको मैं further ऐसे लिख सकता हूँ, 10 factorial, over R factorial, 10-R factorial, A की power 10-R, और BX की power R, इसको मैं ऐसे मिलिख सकता हूँ, मैं ऐसे समझाने के लिए बता रहा हूँ, ताकि आपको confusion ना हो कुछ, 10 factorial, R factorial तो as it is रहने दो, यह जो 10-R है, इसकी जगह मैं suppose Q रख देता हूँ, तो यह Q factorial हो गया, तो यहाँ पर भी 10-R की जगह Q हो जाएगा, और यहाँ पर जो यह BX है, इसकी power R रहेगी, ठीक हो गया, बस आपको इतना ध्यान रखना है, कि यह जो R plus Q है, दोनों powers का sum 10 होगा, तभी तो Q जो है 10-R की equal है, यह समझ में आ गया होगा, अब 3 के लिए हम इस तरीके से लिखेंगे, तो यह आपको पूरी बात समझ में आ हो गया, कि यहाँ पर आपको submission लगाना पड़ेगा, ठीक है, अभी के लिए नहीं भी लगाओ, चलेगा, अब आप देख सकते हो कि इसका जो expansion है, वो इसके equal लिखा है, अगर मैं इसमें I की अलग-लग values पूट कर दूँ, तो पहले 0 पूट करूँगा, तो खाली P0 आएगा 1 पूट करूँगा, तो P1 X आएगा, 2 पूट करूँगा, तो P2 X स्क्वेर आएगा, 3 पूट करूँगा, तो P3 X क्यूब आएगा और इस तरीके से चलता जाएगा, अब आपको क्या करना है, इसके expansion से और यहाँ पर जो यह लंगी चौड़ी आपको expansion दे रखा है, दोनों को compare करेंगे, मतलब दोनों में जो X का coefficient है, उसको compare करेंगे, दोनों में X स्क्वेर का जो coefficients है, उनको compare करेंगे, तो जरा मैं यहाँ तक पहुचा था, सबसे पहले मुझे X के coefficients को compare करना है, ध्यानक न, मैंने उपर लिख दिया है, कि यह P0, P1 X और P2 X स्क्वेर के बराबर है, डॉट, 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 तो सबसे पहले मुझे यह चाहिए कि इसमें, इस पूरे में, मैं X का coefficient कैसे लाओंगा, तो आप देखें, यह यहाँ पर जो Q है, अगर मैं Q की जगो 1 पुट करूँ और R की value 0 पुट करूँ, R की value 0 इसलिए पुट कर रहा हूँ, क्योंकि यह जो X स्क्वेर है, इसकी power 0 होकर यह 1 हो जाया, तो खाली यह बचा रहे है, इससे आपको X की power 1 मिल जाएगी, यह खाली X भी मिल जाएगा, तो अगर Q और R की value यहाँ पर पुट करूँगा, तो मुझे P की value कितनी मिल जानी ह 9, अब यह 3 values को क्या है, मैं इसमें पुट करूँगा, और देखता हूँ, यह पास क्या आता है, तो उपर तो 10 factorial ही आएगा, नीचे यह हो जाएगा 9 factorial, यह हो जाएगा 1 factorial जो 1 ही होता है, यह हो जाएगा 0 factorial जो 1 ही होता है, multiply यह हो जाएगा यहाँ पर, क्या हो जाएगा यह, A की power 9, यहाँ Q की जगह 1 put करना है, तो यह खाली BX रहेगा, और यह R की जगह 0 put करोगे, तो यह पूरा का पूरा 1 हो जाएगा, तो सिर्फ इतना ही लिखूंगा, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर X का coefficient आपको कितना मि लिखे है, X का coefficient इस तरफ, और उस तरफ जो है, X का coefficient किसके बराबर था, P1 के बराबर था, दोनों को हम equal लिख लेते हैं, तो 10 factorial over 9 factorial, A की power 9 multiply B equal to, क्या है P1, जो की question में 20 की equal है, इसको solve करेंगे, तो यह खाली 10 आएगा, 10 की power A9 B equal to कितना होगे 20, और solve करोगे तो A की 9 B equal आग यह समझ में आ गया होगा आपको, अब यह तो हो गया, जब हमने दोनों तरफ X के coefficients को equate किया, अब हम X square के coefficient को equate करेंगे, तो उसके लिए जो यह मैंने पूरा लिखा है, इसको मैं नीचे दुबारा लिख के दिखा देता हूँ आपको, ठीक हो कि यहां लिख देता हो मैं, अब हमें, मैंने लिख दिया है हमबर, अब हमें क्या करना है, X square के coefficients को equate करना है, तो अच्छा यह आपको पहले से पता है, कि P plus Q plus R equal है 10K, तो X square को equate करना है, तो मुझे R की value 1 put करनी पड़ेगी, Q की value 0 put करेगी, इस दोनों को जब मैं यहां पर put करूंगा, तो मुझे P की value 9 मिल जाएगी, एक तो इस तरीके से आप X square का coefficient मिलेगा, एक मिलेगा, अगर तुम R की value 0 put करो, Q की value 2 put करो, तो P की value आपको 8 मिल जाएगी, तो यह दो तरीके हैं जिससे आपको X square के coefficients मिलेंगे, और इन दोनों तरीके से मिलने वाले coefficients को हम add कर देंगे, तो पहले इस तरीक 1 है, यह देखो R1 है, तो यह 1 ही रहेगा, Q 0 है, यहाँ put करोगे, तो 0 रहेगा, तो सिर्फ 9 factorial बन गया, अब A की power 9, Q की value 0 put कर चुके हैं, तो यह पूरा का पूरा आपका 1 हो गया, R की value को अगर 1 put करेंगे, तो यह मिल जाएगा CX square, तो आप देख सकते हैं, आपर X square coefficient कितन मिल गया आपको, ऐसे ही अब इसको भी put करें यह वाला condition, यह पूरा, इसको put करें इस पूरे में, किस पूरे में, यह यह पूरा, यह पूरा, क्या मिलेकर ज़रा देखें, 10 factorial, over P है 8 factorial, 2 factorial और 0 factorial, A की power 8, BX की power 2, CX square की power 0, इसको simplify करो, तो यह मिल गया हमें 10 factorial, over 8 factorial, 2 factorial, A की power 8, यह मिला B square, X square, यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक से, तो X square के 2 coefficients मुझे में ले, एक यह मिला है, और X square का एक coefficient यह मिला है, अब मैं नीचे दोनों को add करके दिखाता हूँ, और add करके मैं किसके equal रखूँगा, यहां पर जो X square को coefficient है, P2, इसके equal लिखूँगा मैं, लिख कर दिखाता हूँ नीचे, तो यह देखो, मैंने इन दोनों को जूड़ कर दिखा दिया, आपको, इसको, और इसको, P2, question में अगर देखोगे तो 210 रखा है, अब इसको आप खुद solve करके देखे, 10 आएगा, तो यह होगे, 10 A9C, अच्छा है, इसको अगर आप solve करेंगे, तो यह शायद 45 आएगा, 45 A की पावर 8 B square, equal to 210, 5 से कट जा रहा है, पूरा, तो सब को 5 से divide कर दो, ऐसा करने पर यह हो जाएगा, 2 A9C, 9 A8 B square, और 25 A, यह, यह आगया, हमारे पास, आपको याद होगा कि उपर हमने एक और चीज़ find की थी यह, लिख लेता हूँ मैं नीचे A9 B equal to 2, यह लिख लेता हूँ A9 B equal to 2, ठीक हो गया, अब प्रॉब्लम यह है कि अगर आप इन दोनों को normally solve करना चाते हो, तो उत्रा आसान नहीं है, तो हम अपनी तरफ से कुछ values put क करके इसको solve करनी को रिश्च करेंगे, तो मैं suppose कर लेता हूँ A यहाँ पर 1 है, इस वाले में, क्यों क्योंकि A की power ही जादा है, तो A को 1 माल लेते हैं, तो मुझे यहां से B की value कितनी मिल जा रही है, 2, अब इन दोनों values को यहाँ यहाँ put करो, यह कितना हो जाएगा, 2C, जर 2, 42, यह हो जाएगा 36, वहाँ ले जाके इसके साथ माइनस करोगे, तो यह 6 आएगा और यहाँ से C की value कितनी मिल जाएगी, 3 मिल जाएगी, तो A, B, C मिल गया है, अब question में वापस जाएं आप, यह है, तो A की value 1 है, B की value 2 है, C की value 3 है, तो 6, 2, 12, हमारा answer कितना आगे है, 2 आ आप देख सकते हैं, हमारे पास यह वाली value हमारे answer से match कर रही है, अब ऐसा नहीं कि आप सिर्फ A की value 1 put कर सकते हैं, लेकिन आप जो भी value put करें, उससे आपको A, B, C मिल जाना चाहिए, और उसको जब हम यहाँ पर put करें, तो इन मैसे ही कोई answer match करना चाहिए आपका, ठीक है, तो सिर्फ 12 ही match करेगा, बाकी 3 match नहीं कर पाईए, तो इस तरीके से बच्चो यह वाला जो question है, यहाँ पर complete होता है,